आज जो हम लोग पढ़ेंगे वो क्लास ट्वेल्थ के फ्लेमिंगो बुक की दूसरी पोएम है, जिनका नाम है an elementary school classroom in a slum. जैसा कि आप इस चित्र में भी देख सकते हैं, ये एक गंदी बस्ती है जहां पर एक प्राथमिक विद्यालय है और इस प्राथमिक विद्यालय के रूम में के बारे में बताना चाहेंगे और ये बताना चाहेंगे कि यहाँ पर रहने वाले बच्चे किस तरह पढ़ रहे हैं, समाज में इसका किस प्रकार इन लोगों पर अन्याय हो रहा है, किस प्रकार इनका भेदभाव हो रहा है, किस प्रकार असमानताएं हैं। कवि ने इसी पर फोकस किए हुए हैं और हमें बताना चाह रहे हैं कि झोपड़पट्टियों में रहने वाले, गंदे बस्तियों में रहने वाले बच्चों के साथ, उनकी शिक्षा के साथ किस प्रकार अनदेखा हो रहा है, किस प्रकार भेदभाव हो रहा है। तो आइए इस पोएम को अच्छे तरीके से समझते हैं और उनके साथ किस तरह का बर्ताव हो रहा है, किस प्रकार उनके साथ अन्याय हो रहा है, उसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं और कवि हमें क्या बताना चाहते हैं उसके संबंध में जानने का प्रयास करते हैं। तो उससे पहले हम लोग स्टेफन के बारे में समझ लेते हैं कि स्टेफन जो इसको लिखने वाले जो कवि हैं वे कौन हैं। तो देखिए, अगर यदि हम बात करें पोएट की जिन्होंने इस पोएम को लिखा है, जिनका नाम है an elementary school classroom in a slum, तो उनको लिखने वाले ये महान कवि हैं जिनका नाम है स्टेफन स्पेंडर, जो एक इंग्लिश के कवि थे और एक निबंधकार भी थे, एसेइस्ट भी थे, जिनका जन्म 1909 में हुआ था और इनका देहांत 1995 में हुआ है। तो यही है वो महान कवि जिन्होंने लोगों पर, लोगों पर ये आवाज़ उठाया कि किस प्रकार स्लम में रहने वाले बच्चों के साथ इनजस्टिस हो रहा है, उनके साथ इनइक्वालिटीज देखने को मिल रहा है। ऐसे बच्चे जो कहाँ पर पढ़ रहे हैं, जो स्लम में पढ़ रहे हैं, उनके क्लासरूम किस प्रकार है, किस प्रकार बाहरी दुनिया से अलग है, यही वो शख्स जिन्होंने इस पर लोगों पर यह आवाज़ उठाया, यही वो महान कवि हैं जिनका नाम है Stephen Spender.
Stephen Spender was an English poet and an essayist. Stephen Spender English के कवि थे और वह एक निबंधकार भी थे। He left University College Oxford. उन्होंने यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफोर्ड को छोड़ दिए विदाउट टेकिंग ए डिग्री, बिना कोई डिग्री लिए, and went to Berlin in 1930, और वे 1930 को बर्लिन चले गए। Spender took a keen interest in politics. Spender ने बहुत ज़्यादा राजनीति में रुचि लिया and declare himself to be a socialist. उन्होंने अपने आप को एक समाजवादी घोषित किया, अपने आप को समाजवादी घोषित किया एंड पैसिफिस्ट, और अपने आप को एक शांतिवादी घोषित किया।
Books of Spender include, अगर हम स्पेंडर की किताबों में अगर बात करें तो उसमें शामिल है poems of dedication, the edge of being, the creative element, the struggle of the modern and an autobiography, world within world. ऐसे कुछ महान उनके द्वारा लिखी गई कृतियां हैं। अगर हम बात करें इस पोएम की, जिनका नाम है in an elementary school classroom in a slum, जिसको आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। He has concentrated on themes of social injustice and class inequalities. इस पर उन्होंने इस बात पर ध्यान दिए हैं। इसका मुख्य उद्देश्य है कि समाज के अन्याय का और समाज में असमानताओं के बारे में इन्होंने इस पोएम पर विशेष रूप से जोर डाले हैं। तो देखते हैं आगे इस पोएम में क्या उन्होंने बताना बताया गया है, क्या वो बताना चाह रहे हैं समाज को। तो देखिए, देखिए पोएम को पढ़ने से पहले यहाँ पर एक प्रश्न आई है, उसको समझते हैं। तो देखिए, before you read, have you ever visited, क्या आप कभी, क्या आप कभी घूमे हैं स्लम में जो एलिमेंट्री स्कूल होता है वहां? Have you ever visited और seen an elementary school in a slum? आप कभी भी गंदी बस्तियों के स्कूल में कभी घूमने गए हैं या कभी देखे हैं? अगर गए हैं या देखे हैं तो बताइए, what does it look like, ये कैसा दिखता है? अब आते हैं पोएम में। अब हम लोग पोएम के फर्स्ट स्टेंजा को देखेंगे तो देखिए क्या दिया हुआ है। Far far from gusty waves the children's faces look rootless weeds, the hair torn round their pallor. झोंकेदार लहरों से दूर इन बच्चों के विवर्ण चेहरों पर, जिस पे अब रंग नहीं दिख रहा है, विवर्ण हो गया है, चेहरों पर बेतरतीब उखड़े उखड़े से बाल, बिना जड़ों के फालतू पौधे की तरह, बिल्कुल ही वीड्स खरपतवार की तरह दिखाई दे रहे हैं। The tall girl with her weighed down head, the paper seeming boy with rat's eyes. उस लंबी लड़की का उदासी के बोझ से सिर झुक गया है। वो जो लंबी लड़की है जो उदासी के मारे उसका सिर झुक गया है। और वहां पर देखिए एक पतला दुबला सा पेपर जैसा दिखने वाला, पेपर के समान पतला दुबला लड़का बैठा हुआ है, जिनकी आंखें चूहे की तरह है।
The stunted unlucky heir of twisted bones, वो जो अविकसित है और टेढ़ी मेढ़ी हड्डियों का उत्तराधिकारी है, टेढ़ी मेढ़ी हड्डियों का उत्तराधिकारी है। Reciting a father's gnarled disease his lesson from his desk, और वो जो है अपने डेस्क से अपना पाठ नहीं बल्कि अपने बाप की दी हुई गांठदार बीमारी का, वो अपना पाठ नहीं बल्कि अपने बाप की दी हुई गांठदार बीमारी का सिलसिलेवार तरीके से वर्णन कर रहा है। उसको देख के उसके बाप की बीमारी का वर्णन हो रहा है, ना कि उसके पाठ पता चल रहा है। At back of the dim class one unnoted sweet and young, धुंधले कक्षा कक्ष के पीछे एक प्यारा युवा बैठा है जिस पर किसी का ध्यान नहीं गया है।
His eyes live in a dream of a squirrel game in tree room other than this. वो जो लड़का जो है उनकी आँखों में सजीव सपने दिखाई दे रहा है और वो बाहर बाहर वो गिलहरी के खेल को देख रहा है जो कि पेड़ में बने खोखर के सपने, जहाँ पर गिलहरी खेल रहा है इसके सपने को वो देख रहा है।
अब पोएम की दूसरी स्टेंजा को देखते हैं तो देखिए, on sour cream walls donations Shakespeare's head, अप्रिय क्रीम रंग की दीवारों पर, ये जो स्लम के स्कूल की जो दीवार है वो अप्रिय क्रीम की रंग की है और दीवारों पर चंदे में दी गई चीजें, चंदे में दी गई चीजें और शेक्सपियर के सिर के तस्वीरें टंगी है, परंतु बच्चों के लिए व्यर्थ है। दीवारों पर दूसरी तस्वीरें भी टंगी हुई है। Cloudless at dawn civilized dome rising all cities, Usha काल के बिना बादलों की सुबह है और सभ्य संसार की संस्थाओं के जो गुंबद है हर शहरों में ऊपर दिखाई देते हैं। Belled flowery Tyrolese valley, Austria की जो ट्रोयल घाटी जो है घंटियों के संगीत और फूलों से भरी है। ये संस्थाओं की बात कर रहा है। ऑस्ट्रिया की ट्रायोल घाटी की ये संस्थाएँ घंटियों के संगीत और फूलों से भरी हुई है। Open handed map awarding the world its world, खुले हाथों से इस संसार का नक्शा तैयार किया जा रहा है। ये जो है खुले हाथों से इस संसार का नक्शा तैयार किया जा रहा है जिसे हिटलर जैसे तानाशाह अपनी इच्छा अनुसार तैयार करते हैं, जिसे हिटलर जैसे तानाशाह अपनी इच्छा अनुसार इस मैप को तैयार करते हैं और इस संसार को लोगों के लिए एक नया संसार भेंट किया जा रहा है। इस संसार को लोगों को, इस संसार के लोगों को एक नया संसार, माने तानाशाह की इच्छा से जो संसार बना है, भेंट किया जा रहा है। And yet for these children, these windows, not this map, their world were all their futures painted with a fog. लेकिन गंदी बस्ती के इस स्कूल की कक्षा के बच्चों के लिए वह संसार उनका अपना नहीं है। उनकी तो ये कक्षा ही, या खिड़की कह सकते हैं खिड़कियाँ ही उनकी अपनी है, ये कक्षा ही उनकी अपनी है। इस स्कूल के बच्चों का भविष्य अनिश्चितता यानी कि कोहरे के बरस से पोत दी गई है। यहाँ जो बच्चे जो यहाँ पर रह रहे हैं, slum में जो रह रहे हैं, स्कूल में जो रह रहे हैं, इनकी जो संसार जो है, इनकी जो संसार जो है अनिश्चितताओं के कोहरे से, अनिश्चितताओं के कोहरे के बरस से पोत दी गई है। यानी कि इन बच्चों का जो भविष्य है वो अनिश्चितता जैसे कोहरे के बरस से पोत दी गई है। A narrow street sealed in with a lead sky, far, far from rivers, caves and stars of worlds. अगर हम बात करें यहाँ पर slum के बच्चों के लिए, तो वे अपने जीवन की तंग गलियों में घिर गए हैं। उसको एक धूसर नीले आसमान ने चारों ओर से घेर लिया है। ये सभी इस गंदी बस्ती के स्कूल के कक्षा के बच्चे इस तंगी और घुटन के शिकार हैं। ये सभी इस गंदी बस्ती के स्कूल के जो कक्षा में जो बच्चे हैं इस तंगी और घुटन के शिकार हैं। नदियाँ, अंतरीपों और सितारों का संसार उनसे दूर, बहुत दूर है। पोएम के तीसरे स्टेंजा में आते हैं तो देखिए, Surely Shakespeare is wicked, the map a bad example. निश्चय रूप से इन गरीब बच्चों के लिए, इन बच्चों के लिए शेक्सपियर जो है बेकार और बुरा है, ये संसार का नक्शा भी उसके लिए एक बुरा उदाहरण है। यह दुनिया जो इन बच्चों की नहीं, उनका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। With ships and sun and loves tempting them to steal.
जहाज़ों, सूर्य की गर्मी और इंसानी प्यार से ये भरी जो दुनिया है उन्हें इन बच्चों को चुराने के लिए प्रलोभित कर रही है। बच्चे इनको चुराना चाहते हैं। ये सभी बढ़िया चीज़ें जैसे कि जहाज, सूर्य की गर्मी और इंसानी प्यार इन बच्चों को लुभा रही है। ये चीज़ें उनको चुराने का मन करता है। For lips that slyly turn in their cramped holes from fog to endless night. कोहरे से अनंत अंधेरी रात तक, कोहरे से लेकर अनंत अंधेरी रात तक उनका जीवन जो है चुपके से उनकी तंग मांदों में आकर घिर जाता है। जीवन की शुरू से लेके अंत मृत्यु तक क्या होता है, चुपके से उनकी तंग मांदों में आकर घिर जाता है, कोहरे से लेके अंधेरी रात तक। कोहरे से अंधेरी रात तक उसके जीवन चुपके से उसकी तंग मांदों में आकर घिर जाता है। On their slag heap the children wear a skin peeped through by bones and spectacles of steel with mended glass like bottle beat on stones. छोड़े हुए कबाड़ के ढेरों पर अगर हम बात करें, छोड़े हुए कबाड़ के ढेरे पर बैठे इन बच्चों की जो खालों में, इन बच्चों की जो स्किन जो है उसे हड्डियाँ बाहर झाँक के देख रही है। जो कबाड़ है, जहाँ पर, जहाँ कबाड़ बैठा हुआ है वहाँ पर बच्चे जो बैठे हुए हैं उनके अगर शरीर को देखें तो ऐसा लगता है जैसे कि हड्डियाँ बाहर निकाल के झाँक रही है। और ये पेबंद लगे शीशों से जड़े स्टील के चश्मे पहने ऐसे लगते हैं जैसे पत्थरों पर बोतल के टुकड़े कर दिए गए हों। ये पेबंद लगे शीशे के जड़े स्टील के चश्मे पहने हुए हैं और ऐसे लगते हैं जैसे पत्थरों पर बोतलों के टूटे हुए टुकड़े हों। All of their time and space are foggy slum. उनका सारा समय और जगह इन्हीं नरक जितनी बड़ी कोहरेदार गंदी बस्ती से गुजरता है। उनका सारा समय और जगह इन्हीं नरक जैसी जो कोहरेदार गंदी बस्ती में गुजरता है। So blot their maps with slum as big as dome. ये बस्तियाँ उन लोगों द्वारा बनाए गए नक्शे को कलंकित कर देते हैं।
जो अपने से जो संसार बनाया है उसके लिए ये बस्तियाँ क्या करता है, उनके नक्शे को कलंकित करता है। So blot their maps with slums as big as dome.
अब हम लोग पोएम के चौथे स्टेंजे पे आते हैं, तो देखिए यहाँ पर पोएट क्या कहते हैं। Unless governor, inspector, visitor, this map becomes their window. यहाँ कवि कहते हैं गवर्नर, शिक्षक, निरीक्षक और आगंतुक, तुम सभी अपने इस संसार के नक्शे को इन बच्चों के संसार का हिस्सा बना दो। ऐसा कर दो कि वे अपनी खिड़कियों में से इसमें झांक कर देख सके। And these windows that shut upon their lives like catacomb break o break open till they break the town. और ये खिड़कियाँ, ये वातावरण, ये अवस्थाएँ जो उनके जीवन के विकास को तहखाने की कब्रों की तरह बंद कर देते हैं, उन्हें तोड़कर खोल दिया जाए। शहर के सारे बंधन को तोड़ दिया जाए। इन बच्चों के लिए शहर के सारे बंधन को तोड़ दिया जाए। And show the children to green fields and make their world. और इन बच्चों को बाहर के हरे खेतों का दर्शन कराया जाए। Run azure on gold sands and let their tongues run naked into books the white and green leaves open. उनके संसार का सुनहरी रेत पर, उनके संसार का सुनहरी रेत पर नीली नीली समुद्री लहरों का विस्तार करते हैं। उनके जीवन में जो सुनहरी रेत पर नीले नीले समुद्री शहरों का विस्तार कर दें, उनकी जुबान में, उनकी जुबान की पहुँच, उनकी जुबान की पहुँच बे रोक टोक ज्ञान के सफेद और हरे पृष्ठ तक पहुँचे। उनकी जो जुबान की जो पहुँच है वो बेरोक टोक ज्ञान के सफेद और हरे पृष्ठों तक पहुँचे और ज्ञान के द्वार उनके लिए खुल जाए, ऐसा कर दो। History theirs whose language is the sun. इतिहास उन्हीं लोगों का है जिनकी भाषा में सूर्य की उष्मा और शक्ति है।